जैसे राम, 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 नमस्कार, एजूकेशन सिस्टम बिहार में आपका स्वागत है आज के सूडियों में बिहार, सिक्षक वाली, साथवेशन, T.E.T.S.T.E.T. के बारे में बात करने वाले हैं टोप information update आज की बड़ी खवर पर बात कर रहे हैं आप लोग headland देख सकते हैं सात्वें चन बहाली परक्रिया पर रोग तो बड़ी खवर है याचिका का मामला परकास में फिर से आ चुका है जिसमें 5 questions गलत की बातें की गई है और आप लोग केवल physics तक ही इस मामले को समीत न रखें सभी विसे के अभिर्थी ध्यान दें और सोचें विचारें 12 March 2020 को ही result जारी हुआ था उसके बाद आप लोग खुद भी देख सकते हैं कितने समय बीत चुके हैं अभिर्थों के धेट साल लगभग बीत चुके हैं उसके बाद इस टाइब के मामले परकास में आ रहे हैं कि question गलत का मामला परकास में आया है आप लोग समझ सकते हैं इन बातों को और यहां पर आप लोग देख रहे होंगे इस पर भी बातें करने वाले हैं कि पहले answer की जारी किया जाता है answer की जारी होने के बाद objection किया जाता है सभी पर बातें करने वाले हैं तो आखिर ऐसे कैसे हो सकता है कि बार बार याची का लगतार देखने को मिलते हैं और बहाली परक्रिया पर इस्टे लग जाता है और बहाली परक्रिया रूख जाती है और ऐसे में बात कर रहे हैं आप लोग देख सकते हैं कि physics में ही बात करें तो physics में मामला बहुत ही गंभीर समझा जा सकता है जो भी अभिर्थी जो भी qualified हुए थे physics में qualified करने वाले की संख् रहे थे और अचानक से यह क्या से क्या हो गया आप लोग समझसक्ते हैं इन बातों को नुकरी पकी से यह क्या Merit से दिस्क्वालफाई का टिकट तो ऐसे में आप लोग खुद भी विचार कर सकते हैं पांच कोस्चन से क्या उलट फिर हो सकता है और 5 कोस्चन से यदि उलट फिर होता है तो आप लोग खुद भी जान सकते हैं जो अभिर्थी बोर्डर लाइन पर अर्खाद 75 या फिर 67.5 अर्खाद आप लोग समझ गयोंगे 45 परसेंट और 50 परसेंट जिनका भी अंक बन रहा होगा 75 या फिर 67.5 जो बोर्डर लाइन पर होंगे और पांच कोस्चन आगे पीछे होने से क्या से क्या हो सकता है और ऐसे में बरह एक बात बरह उलट फिर देखने को मिल सकता है और इस बात को लेकर जो बातें पहले हुई थी जो 21 जून को 21 दुहाई 20 को फिर से दोबारा रिजल् मेरिट लिस्ट और नूट इन मेरिट लिस्ट दो भागों में बांटा गया उसके बाद देखा गया जिस परकार से अभियरती सामने आए अपनी बातों को रखने लगे और लगतार इस टाइप का मामला फिर से पनपता हुआ दिखाई दे रहा है एक बार फिर से इस का मामला है या फिर answer ही गलत है, option ही गलत दिये गए है जिस step का भी मामला हो लेकिन इससे बहुत बड़ा परभाव परमी वाला है जो भी 75 या फिर 67.5 पर है और कुछ अभिरती तो जरूर होते ही है इसे में आप लोग कुछ या अधिक से अधिक अभिरती नीचे अर्थात 75 या फिर 75-80 के बीच में ही होते हैं या फिर 67.5 और 72 के बीच में ही होते हैं और जो संख्या है इसकी संख्या अधिक भी हो सकती है तो आप लोग खुद भी विचार कर सकते हैं बात कर लेते हैं कि बार यह क्या से क्या हो रहा है तो online परिक्षा में यदि online response इट दिया जाता तो इस टैप की बातें जो लगतार याचिकाएं लंबित हो जाते हैं एक तो डिले होता है परकिरिया में देरी होती है साथवाचन पर रोक लगता है और दूसरी बात लगतार य response देना चाहिए था उस समय में तो यह सभी याचिकाएं नहीं होते BSEB अध्यक्ष या क्या हो गया आप लोग खुद भी जाने समझें इन बातों को अब आगे देख लेते हैं परमुक सचीब जी BSEB अध्यक्ष सभी को इस पर ध्यान देना चाहिए आप मामला बहुती गं question पर अभिर्थी को संदे होता है उसके बाद अभिर्थी द्वारा दिया गया सभी objection पर विचार किया जाना चाहिए दजी बिल्कुल BSEB अध्यक्ष का या डायूत बनता है कि जो भी objection किया गया है उस पर विचार करने के लिए process के लिए आगे बढ़ाना चाहिए था और उ आचेका पर ध्यान देना है, तो SME उस समय में ही final answer की को भी public किया जाता और अभिर्थी देखते फिर सि final answer की को भी revised किया जाता है। तो इस टैप की बातें नहीं होती, लेकिन आज के समय में इस टैप की बातें हो रही है, और इससे कहीं न कहीं सभी विशे के अभिर्थियों पर फरक परता है, जी बिलकुल सभी अभिर्थी मानसीक रूप से परिसान होते हैं, सभी विशे के अभिर्थी को ऐसे में परिसानी एक विसे में कुछ हेरा फेरी होता है और बार-बार certificate ही बदलता जाता है बार-बार certificate ही बार-बार बनता है तो इसे में अभिर्थी तो परिशान होंगे ही आप लोग खुद भी समझ सकते ही इन बातों को लगतार अभिर्थी परिशान होंगे और एक तो certificate के लिए अभिर्थ किया जाए, सीखर निर्गत किया जाए, उसके बाद STET Certificate निर्गत हुआ था, उसके बाद फिर से इस टैप का फिर से पुना हुआ ही प्रक्रिया शुरू हो जाए, तो आप लोग समझ सकते हैं क्या असर परने वाला है इस पर, तो जी बिलकुल तो काफी समय, अभिरतियों के इस तरह से नोकरी पकी से क्या से क्या हो जाता है, यहां तक कि नोकरी पकी से 12 मार्च और 21 जून के बीच आप लोग जान सकते हैं, तीन महने तक अभिरति इंतिजार कियो, उसके बाद नोकरी पकी से क्या से क्या हो गया था, और यहां